हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए आज बनाते हैं पनीर कोफ्ता करी। ये बहुत ही डिलीशियस क्रीमी होता है, तो चलिए झटपट बनाते हैं। और इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है और एक चम्मच घी, एक चम्मच बटर, थोड़ा सा जीरा और एक हाफ इंच का दालचीनी, एक तेज़पत्ता और सात से आठ काली मिर्च, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची। इस सबको थोड़ा स्लो फ्लेम पे थोड़ा भून लेंगे। इसके बाद प्याज डालेंगे। बड़ा वाला प्याज मैंने काट के लिया है, दो हरी मिर्च लिया है और हाफ इंच अदरक, दस से बारह कलियाँ लहसुन की। और इन सबको हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे थोड़ा। उसके बाद एक दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने यहाँ पे लिया है, इसको भी थोड़ा भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे और इसको कवर करके पाँच मिनट तक कुक करने देंगे। देखिए पाँच मिनट के बाद ये आधा कुक हो गया है। अब इसको फिर से दो तीन मिनट चलाएंगे जब तक के टमाटर थोड़ा गल जाए। देखिए ये परफेक्ट है। इसको साइड में ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। और एक कटोरी में हम यहाँ लेंगे 200 ग्राम पनीर, दो मीडियम साइज़ के आलू, थोड़ा अदरक, ग्रीन चिली एंड कोरिएंडर। इसको लेके उसके बाद दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, थोड़ा गरम मसाला, नमक, ये इस सबको अच्छे से मिला लेंगे एक डो की तरह। देखिए अच्छे से आप आपके हिसाब से थोड़ा मसाला इधर उधर कर सकते हैं। और इन सबको हम एक एक गुलाब जामुन के शेप का बॉल्स बना लेंगे। देखिए मैंने सारे बॉल्स बना लिए हैं, देखिए। और इसको हम साइड में कर लेंगे। अभी जो मसाला ठंडा किया है उसको एक ब्लेंडिंग जार में डाल के थोड़ा सा पानी देके इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि इसमें हमने होल स्पाइसेस भी डाल दिए थे तो ये पूरा क्रीमी टेक्सचर का नहीं आएगा, इसीलिए इसको एक बार छान लेंगे। देखिए यहाँ पे अच्छे से छान लेंगे, इसको चम्मच की मदद से छान लेंगे। देखिए पूरा इसका जो पल्प है वो निकल गया है। अब क्या करेंगे, एक प्लेट पे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर का लेके वो जो छेने के बॉल्स को कोट कर लेंगे। सारे बॉल्स को मैंने ऐसे ही कोट करके रख लिया है। अभी कढ़ाई में तेल चढ़ा के सारे बॉल्स को फ्राई कर लेंगे। याद रखिए मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। अगर तेज़ फ्लेम पे हाई फ्राई करेंगे तो बॉल्स ऊपर से काला हो जाएगा, अंदर तक नहीं पकेगा। मीडियम फ्लेम पे रेगुलरली चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। अभी कढ़ाई में एक चम्मच घी, एक चम्मच बटर डालेंगे, थोड़ा फाइनली चॉप्ड प्याज डालेंगे, एक कप के बराबर। उसको गोल्डन ब्राउन होने तक थोड़ा पका लेंगे। फिर हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा चीनी देके इसको भी मिला लेंगे। फ्लेम एकदम स्लो होगा, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। उसके बाद वो जो प्यूरी करके रखा था वो पेस्ट हम डाल देंगे, थोड़ा पानी भी दे देंगे।
स्टेज पे मिलाने के बाद अच्छे से मिलाएंगे एक दो बार। उसके बाद कवर करके इसको 10 मिनट स्लो फ्लेम पे पकने को छोड़ देंगे। देखिए ये आधा कुक अभी हो गया है। अभी थोड़ा हनी मिलाएंगे इसमें। हनी से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। उसके बाद कोकोनट मिल्क मिलाएंगे और इसको फिर से 10 मिनट के लिए कुक होने के लिए स्लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। अब देखिए 10 मिनट के बाद इसका टेक्सचर कितना प्यारा हो गया, कितना अच्छा हो गया। तो अभी सारे छेने बॉल्स को इसमें दे देंगे। आप प्लेट में बॉल्स के ऊपर भी ग्रेवी डाल सकते हैं, मगर मैं बाद में यूज़ करूँगी, इसीलिए मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। और सारे बॉल्स को ग्रेवी में कोट कर लेंगे और इसके ऊपर से थोड़ा ग्रीन धनिया और थोड़ा मलाई डाल के इसको सजा लेंगे। और मलाई से इसका टेस्ट दोगुना हो जाएगा। देखिए मैं घर की मलाई यूज़ कर रही हूँ, इसीलिए थोड़ी पतली है। देखिए लाजवाब करी तैयार है। तो आप भी इंजॉय कीजिए करके। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो बिना सब्सक्राइब किए, लाइक किए ना जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।